दोस्तों आपका संजीव ट्रैवलिंग ब्लॉग में स्वागत है। दोस्तों आप सभी को पता है कि जब से चारधाम यात्रा केदारनाथ यात्रा की तैयारी शुरू हुई है और डेट आई है, तभी से नई नई गाइडलाइंस, नई नई अपडेट्स निकल निकल कर आ रहे हैं, क्योंकि सरकार चाहती है कि इस बार 2023 में कोई भी गलती ना हो, जो यात्री चारधाम यात्रा केदारनाथ यात्रा करने आ रहे हैं उनको कोई परेशानी ना हो। इसलिए सरकार हर दूसरे तीसरे दिन नए नए अपडेट्स, नई नई गाइडलाइंस लेकर आ रही है। आज आपको हम इस वीडियो में जितने नए बदलाव हुए हैं चारधाम यात्रा पर, जितने नए नए अपडेट आए हैं, नई गाइडलाइंस निकल कर आई हैं, आज हम इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं, जिससे आपको और कोई वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन घंटी दबा दें, जिससे आपको नई नई जानकारी प्राप्त होती रहे। दोस्तों जो सबसे पहला जो अपडेट आया था वो आया था केदारनाथ यात्रा में जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी वो होती थी भाषा को लेकर। जो लोग दूसरे राज्य से आते हैं, मान के चलिए केरल से आ रहे हैं, चेन्नई से आ रहे हैं, मुंबई से आ रहे हैं, तो उनकी भाषा अलग होती है और हमारे उत्तराखंड साइड की भाषा अलग होती है, तो उनमें बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी भाषा में आपस में बात करने के लिए। अगर जो लोग मुंबई से आ रहे हैं वो कोई जानकारी लेना चाहते हैं, उनको ना तो हिंदी आती है ना इंग्लिश आती है, केवल अपनी मातृभाषा आती है जहाँ के रहने वाले हैं, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी, वो सही से अपनी जानकारी नहीं ले पाते थे। अब सरकार ने नई गाइडलाइन जारी कर दी है कि अब आपको अगर दूसरे राज्य से आ रहे हैं और आपको आपकी कोई और भाषा है तो आपको कोई परेशानी नहीं होने वाली है, क्योंकि सरकार ने जितने भी नए सुरक्षाकर्मी हैं या जिनके जितने भी इनके जो अधिकारी हैं उनको नई तरीके से ट्रेनिंग दी जा रही है और उनको नई नई भाषा सिखाई जा रही है, ताकि जो लोग बाहर से आ रहे हैं चारधाम यात्रा केदारनाथ यात्रा करने के लिए उनको कोई परेशानी ना हो। इसलिए सबसे बढ़िया ये बहुत बढ़िया अपडेट लगा। ठीक है दोस्तों, अगला जो अगला जो अपडेट है वो है कि बहुत से लोग हर बार कहते थे कि हमें चारधाम यात्रा केदारनाथ यात्रा की कोई जानकारी नहीं मिलती। सरकार ने इसलिए अब अपनी वेबसाइट लॉन्च कर दी है चारधाम यात्रा केदारनाथ यात्रा के नाम से। फेसबुक पर भी इनका एक पेज है, अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो सीधे आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं, आपको सीधे चारधाम यात्रा केदारनाथ यात्रा केदारनाथ यात्रा की जानकारी निकल कर आ जाएगी। लेकिन आपको इतना कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस आपको यूट्यूब पर गिनना संजीव ट्रैवल ब्लॉग और आपको जितनी भी चारधाम यात्रा केदारनाथ यात्रा की जानकारी वो आपको निकल कर आ जाएगी। दोस्तों आपको कहीं भी भागने की जरूरत नहीं है, आपको हमारे इस चैनल पर जितनी भी जानकारी है चारधाम यात्रा केदारनाथ यात्रा की आपको टाइम से टाइम मिलती रहती हैं। दोस्तों जो हमारा तीसरा अपडेट है वो ये अपडेट है कि 2023 से अलग 2022 में हो या उससे पहले जितनी भी चारधाम यात्रा केदारनाथ यात्रा हुई हो में उसमें फ़ोन अलाउ था। अगर आप मान के चलिए बद्रीनाथ मंदिर के अंदर जाते हो या केदारनाथ यात्रा, जो केदारनाथ यात्रा करने जाते हैं तो मंदिर मंदिर के अंदर जब दर्शन करने जाते हैं गर्भगृह के अंदर, तो उसमें फ़ोन अलाउ था, कोई दिक्कत ना। लेकिन कई सालों से अंदर के फ़ोटो खींच खींच कर लीक हो रहे थे, जिससे बहुत ज़्यादा यात्री परेशान थे और सरकारी बहुत ज़्यादा परेशान थी। इसलिए अब इस बार आप मंदिर के अंदर फ़ोन नहीं लेकर जा सकते दोस्तों। ये नया अपडेट है। जो हमारा अगला नया अपडेट है वो बहुत बढ़िया है और एकदम बेहतरीन। क्यों? क्योंकि आप सभी पता है कि यात्रियों को लाइन में खड़े होने से बहुत ज़्यादा परेशानी थी, इसलिए सरकार ने टोकन सिस्टम क्यूआर कोड लागू कर दिया गया है। अगर आप 2023 में चारधाम यात्रा या केदारनाथ यात्रा करना चा, चाहते हैं और आप जाना चाहते हैं तो आपको टोकन सिस्टम मिलेगा, जिससे आपको लाइन में खड़े होने से बहुत आरामदायक आप दर्शन कर सकते हो। आपको बिना बात के लाइन में नहीं खड़ा होना होगा, आपको एक टोकन मिलेगा, आप इस टोकन को लेकर बैठ जाएं, जब आपका नंबर आए तो आप तुरंत लाइन में लग जाएं और आराम से दर्शन कर सकते हैं। दोस्तों जो अपडेट है, जिन लोगों की उम्र 60 प्लस हो चुकी है उन लोगों के लिए हर साल बहुत ज़्यादा 2022 में बहुत ज़्यादा यात्रियों की मौत हार्ट अटैक से हुई थी, इसलिए सरकार ने ये नया नियम निकाला है। अब जिन लोगों की 50, 60, 70 साल के आसपास में उम्र है उन लोगों को मेडिकल होगा और जब ही आप यात्रा पर जा सकते हैं। मेडिकल कैसे होगा कि आप किसी भी हॉस्पिटल से या तो अपना मेडिकल करवा के ले जाएं, या फिर आप जब हर ऋषिकेश में जाओगे, ऋषिकेश में आपको काउंटर मिलेंगे मेडिकल के, आपको मेडिकल होगा, आपको 10 सवालों के जवाब देने होंगे। अगर आपके दसवें सवाल आपके बिल्कुल सही राइट निकलते हैं तो आपको चारधाम यात्रा, केदारनाथ यात्रा पर जाने की परमिशन मिल जाएगी। दोस्तों जो हमारा जो नेक्स्ट अपडेट है वो ये बहुत बढ़िया है दोस्तों। इससे इस वाले अपडेट को देखकर मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि आप सभी को पता है कि जब आप मान के चलिए वैष्णो देवी दर्शन करने जा रहे हो या आप तिरुपति बालाजी दर्शन करना चाहते हो, तो जब भी आप दर्शन करने गए हैं तो आपको कोई भी कर्मचारी या कोई पुजारी ने अभी तक एक बार भी नहीं कहा होगा कि आप दक्षिणा दीजिए या आप इतने रुपये दान कर दीजिए, क्योंकि हाँ दान दक्षिणा के लिए अलग से ही एक पिटारा होता है, दान का एक अलग से ही होता है, आप इसमें अपना दान कर दीजिए। लेकिन Chardham Yatra, केदारनाथ यात्रा में बहुत ज़्यादा सवाल उठ रहे थे कि आपके जितने कर्मचारी हैं, जितने हम पुजारी हैं, वो अपने आप ही पैसा मांगते हैं कि आप दक्षिणा दीजिए, दक्षिणा दीजिए, लेकिन सरकार ने ये ख़त्म कर दिया गया है। जिसको जितना दान करना है वो दान पेटी में गिर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपसे कोई कर्मचारी या आपसे कोई पुजारी दान दक्षिणा मांगता है तो आप तुरंत पुलिस को बताएं और जो हाँ सुरक्षाकर्मी है आप उनको तुरंत बताएं। ठीक है दोस्तों, जो हमारा नया जो अपडेट है वो बहुत बेहतरीन अपडेट है, क्योंकि आप सभी पता है कि हर साल सबसे ज़्यादा दिक्कत होती थी रजिस्ट्रेशन से ई पास के लिए।
और हर साल रजिस्ट्रेशन केवल दो प्रकार के होते थे, ऑनलाइन ऑफलाइन, लेकिन इस बार चार प्रकार के रजिस्ट्रेशन होंगे। जो चार प्रकार के जो सबसे बेस्ट हैं वो आपका व्हाट्सअप है, फिर आपका टोल फ्री नंबर है, फिर आपका वेबसाइट है, उसके बाद में ऐप है। ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन बंद कर दिए गए हैं और ये चार तरह के आपका रजिस्ट्रेशन निकाल गए हैं। अब इन चारों में से कोई सा भी आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं दोस्तों। जो हमारा नया अपडेट है कि आपको देहरादून से डायरेक्ट केदारनाथ यात्रा, चारधाम यात्रा के लिए आपको हेलीकॉप्टर सर्विस मिल जाएगी दोस्तों। जो हमारा नेक्स्ट अपडेट है वो ये है कि जो लोग अपने पर्सनल वाहन से चारधाम यात्रा केदारनाथ यात्रा करना चाहते थे उन लोगों को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी कि इनको बार बार रास्ते में रोका जाता था, उनके बार बार कागज़ चेक होते थे। लेकिन अब आपको केवल एक ही बार गाड़ी रोकी जाएगी, आपकी आपके पूरे कागज़ चेक किए जाएंगे और आपको ग्रीन कार्ड या ट्रिप कार्ड दे दिया जाएगा। फिर आपको रास्ते में कोई भी पुलिस या कोई भी कर्मचारी आपको नहीं रोकेगा, केवल आपको एक ही बार आपको अपने कागज़ दिखाने और आप अपनी पूरी चारधाम यात्रा केदारनाथ यात्रा बहुत आराम से कर सकते हैं दोस्तों। फिर जो हमारा नेक्स्ट अपडेट है कि जब केदारनाथ यात्रा के लिए या चारधाम यात्रा के लिए जैसे ही होटल की ओपनिंग हुई, तुरंत जैसे होटल की वेबसाइट खुली, मुश्किल से दो दिन में सबरे होटल बुक हो चुके हैं, जिससे यात्री बहुत ज़्यादा परेशान थे। लेकिन सरकार ने तुरंत दो दिन बाद ही ये घोषणा कर दी कि जिन लोगों ने अभी तक अपना होटल बुक नहीं किया है और होटल सबरे फुल हो चुके हैं, उन लोगों को घबराने की जरूरत नहीं है। केदारनाथ यात्रा में बहुत बड़े बड़े टेंट हाउस लगाए जाएंगे, टेंट कॉलोनी लगाई जाएंगी, जिससे आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आपका अभी तक होटल बुक नहीं हुआ तो कोई बात नहीं है, आपको टेंट कॉलोनी मिलेंगे और आप टेंट कॉलोनी में बहुत आराम से रुक सकते हैं दोस्तों। जो नेक्स्ट अपडेट है ये घोड़ा और खच्चरों से लेकर है, क्योंकि पिछली 2022 में पिछली बार बहुत ज़्यादा घोड़ों, जो घोड़ा है, घोड़ा और जो खच्चर हैं उनकी बहुत ज़्यादा मौत हुई थी। इसलिए सरकार ने अब साफ कह दिया, सबसे पहले जो घोड़ा या खच्चर हैं उनका पंजीकरण होगा, पंजीकरण के बाद इनका फिटनेस टेस्ट होगा। अगर ये बढ़िया हैं घोड़ा खच्चर तो वो आपको यात्रा करवा सकते हैं दोस्तों। जो अगला हमारा जो अपडेट है वो आपका हेलीकॉप्टर किराया से है, क्योंकि आप सभी को बता दें कि हेलीकॉप्टर का किराया इस बार मुश्किल से मुश्किल तीन सौ चार सौ रुपये बढ़ चुका है दोस्तों। आपको हेलीकॉप्टर का किराया बढ़ा हुआ मिलेगा, वो हमने आपको ऑलरेडी वीडियो बनाकर दे दी है दोस्तों। जो हमारा जो नेक्स्ट जो अपडेट है वो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा खुश करने वाला है, क्योंकि इस बार आपको केदारनाथ यात्रा में वाईफाई की सुविधा बिल्कुल फ्री मिलने वाली है और फोर जी की सुविधा आपको बिल्कुल फ्री मिलने वाली है। क्योंकि आप सभी को बता दें कि चारधाम यात्रा केदारनाथ यात्रा में फोर जी की सुविधा नहीं मिलती है, लेकिन इस बार आपको फोर जी की सुविधा मिलेगी और वाईफाई की जो सुविधा बिल्कुल आपको फ्री मिलने वाली है दोस्तों।
जो हमारा जो नेक्स्ट अपडेट है वो वीआईपी दर्शन को लेकर है कि हर साल वीआईपी दर्शन होते हैं, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा घोटाला, बहुत ज़्यादा मा माथा पच्ची, बहुत ज़्यादा टेंशन होती थी। इसलिए सरकार ने अब अलग से ही पूरी कमेटी चेंज कर दी गई है। जो लोग वीआईपी दर्शन करना चाहते हैं उनके लिए टीम अलग बना दी गई है और जो वैसे दर्शन करते हैं बिना वीआईपी दर्शन करते हैं उनके लिए टीम अलग बना दी गई है। दोस्तों जो हमारा अगला जो अपडेट है वो ये है कि बहुत से यात्री घबरा रहे थे कि इस बार हरिद्वार से लेकर केदारनाथ यात्रा, चारधाम यात्रा का कहीं बस किराया तो नहीं बढ़ गया। दोस्तों इस बार आपको एक रुपया भी नहीं मिलेगा बढ़ा हुआ। जो किराया पिछली बार था वही किराया इस बार रहने वाला। ये बहुत बड़ी खुशखबरी की बात है दोस्तों। हाँ, जो हमारा जो नया अपडेट है वो जो लोग घोड़ा या खच्चर से यात्रा करना चाहते हैं उनके जितना किराया वो बढ़ चुका है, कोई दो सौ रुपया बढ़ा है, कोई तीन सौ रुपया। मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना दिया, आप वीडियो देख सकते हैं दोस्तों। जो हमारा जो अगला अपडेट है, जो लोग अपने पर्सनल गाड़ी से यात्रा करना चाहते हैं उन लोगों के लिए एक पूरी लिस्ट, एक पूरी गाइडलाइंस जारी कर दी गई है। मेरे यूट्यूब चैनल पर आप वीडियो देख सकते हैं, बहुत बड़ी गाइडलाइंस है। आप ऐसा नहीं कि अपनी गाड़ी उठाएं, अपना सामान रखें और तुरंत आप चारधाम या केदारनाथ यात्रा के लिए निकल जाएं। पहले एक बार आप इन गाइडलाइंस को ज़रूर पढ़ लें जो लोग अपनी पर्सनल गाड़ी लेकर जाना चाहते हैं। दोस्तों दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। हर हर महादेव दोस्तों।